अध्याद अध्यक्षी एक ऐसा महत्पूर्ण विशे जिस पर विपक्ष ने चर्चा मांगी और पहली BAC की मीटिंग में हमने सत्तापक्ष से रहते हुए तैय किया कि जो भी महत्पूर्ण मुद्दे विपक्ष चर्चा करना चाहता हैं उसके लिए तैयार है पहले दिन ये तैय हो गया कि सबसे पहले राफेल के विशे पर चर्चा की जाएगी कॉंग्रेस पार्टी को 20 दिन से ज़्यादा समय तैयारी के लिए लगया चर्चा करवाने के लिए अपने नेता को खड़ा करने के लिए और जब खड़ा भी किया तो एक तो एक कनफ्यूज और करप्ट नेता को खड़ा कर दिया चर्चा करने के लिए भी कोई इमानदार नहीं मिला एक ऐसे कनफ्यूज व्यक्ति को जो करप्ट भी है और बेल पर बाहर भी हैं उनको खड़ा किया गया जो देश में अपना टेक्स आज तक आदा नहीं कर पाए जो जो कनफ्यूजन इतनी है कि थोड़ा लेट समझ उठते हैं अध्यक्षी अध्यक्षी कनफ्यूजन इतनी थी अध्यक्षी I will say to you अध्यक्षी कनफ्यूजन इतनी है कि वो इस इस हद तक गिर गए कि जिनके परिवार और पार्टी इस देश के पत्रकारों को एमर्जेंसी के समय लगाम लगा देते हैं कि वो स्वतंत्र लेक नहीं लिख सकते पार्लेमेंट की फंक्शनिंग हो लोगतंत्र को खतम करने की बात करते हैं वो रूप इनमें देखने को नजर आया जबो समिता प्रकाशी अध्यक्शी एन नाई की एक वरिष्ट एडिटर समिता प्रकाशी एक महिला पत्रकार उनके बारे में इस तरह की बात कही गई जिन्होंने डेड़ घंडे तक महराज आपका दर्द मैं समझ सकता हूँ आपका दर्द मैं समझ सकता हूँ साथ मैं बैट कर भी आपको वो नहीं मिला जो मिलना चाहिए था अब यहां चिलाने से कुछ नहीं होगा यहां चिलाने से कुछ नहीं होगा और मैं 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 समझ सकता हूँ दर्द कितना हुआ होगा और यही नहीं प्याइब झार कार्टी